यह सरे medicine का मैं इस्तेमाल आज करने वाला हूँ और एक एक करके आपको बताऊंगा तो दौस्त सबसे पहले मैं acetic acid का इस्तेमाल करने वाला हूँ और गलत मत समझेए इसमें actually acetic acid है भीमिरल के डबबा में तो दोस्त इसको मैं यह जो आप देख पर है कि 25 लिटर पानी इसमें लिया गया है फ्रेस पानी तो इसमें एक-एक करके सबसे पहले आपको एसिटी कैसिटी देना है तो मेरा जितना हिसाब से लगता है 6 ml तो 6 ml मैंने यहां पर दे दिया उसके बाद इसको थोड़ा सा हिला देखिए बहुत सरे फार्माट पहले जो गृत को मोटर है उसको दे देता है उसके बाद एसिटी कैसिट देता है लेकिन एक-एक प्रोसेस करके आपको करना चाहिए और उसके साथ यह जो ब्लिचिंग बटर का टैबलेट तो यह मत्रा में देना चाहिए क्योंकि फूरा ट भूला लीजिए उसके बाद यह जो आप देख पर है रिकोविट ग्रोथ प्रोमोटर है इसको मैं सो वार्ट में दो एमेल करके हिसाब से देने वाला हूँ और यह जैसे कि मेरा पांच बाल्टी पानी लगेगा तो उसके हिसाब से यहाँ पे मैं देने वाला हूँ इसमें मैं देने वाला हूँ 12 एमेल तो यहाँ पे दे दिया उसके साथ और थोड़ा सा दे दिया यह 10 एमेल का है हो गया और कोई भी गुट पर मोटर आप अगर इस्तिमल करोगे तो उसके साथ आपको जो ऑस्टोभेट है इसको देना है तो इसको पहले ठीक तरह से हिला लीजिए उसके बाद इसको तो एक बाल्टी में मैं यह जैसे के 25 लिटर पानी है तो इसमें मैं 50 एमेल के हिसाब स दे रहा हूं तो इसको पहले ठीक तरह से घुला लीजिए उसके बाद यह जो पानी है इसको चिक्स को देने के लिए सापिसेंट है इसके बाद इस तरह से पानी को डूबो के मैं चिक्स पे देता हूँ और आपको दिखा देता हूँ कि यह जो पानी धुने का जो काम है अ आप सभी को पता चले कि किस तरह से ग्रोथ पर मोटर एक्सिल में दिया जाता है तो दूस्त आशा करते हूं यह वीडियो आप सभी को आच्छा लगए वीडियो आच्छा लगने पर फ्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए जाके हर पर्टिपर भाई को मेरा सुचना मिल सके उसका लाव हो सके धन्यवाद